राधा की शादी गांव के सबसे बड़े परिवार में हुई थी। वहां की परंपराएं, रीति रिवाज और नियम सब कुछ बहुत अलग थे। सास गीता देवी घर की मुखिया थी और अपनी सख्ती के लिए जानी जाती थी। राधा जब पहली बार घर आई तो वह ससुराल की जिम्मेदारियों को लेकर थोड़ी घबराई हुई थी। सास ने पहले ही दिन उसे घर के कामकाज के बारे में बताया और नियमों का पालन करने की चेतावनी दी। पहले कुछ महीने राधा ने सास की हर बात मानी, लेकिन धीरे धीरे दोनों के बीच खटपट होने लग। कभी खाने में नमक ज्यादा तो कभी सास को राधा के पहनावे से परेशानी होती। बहू को लगता कि सास उसे समझती नहीं और सास को लगता कि बहू अब बदल गई है। दोनों के बीच ये अनकही दूरियां बढ़ने लगी। एक दिन गांव में बड़ी पूजा का आयोजन हुआ। राधा ने बहुत मेहनत से सारी तैयारियां की, लेकिन पूजा के दिन गलती से प्रसाद गिर गए। गीता देवी बहुत नाराज हुई और राधा को खरी खोटी सुनाई। राधा की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। उस रात राधा ने चुपके से सास के कमरे के बाहर सिसकते हुए उनकी बातें सुनी। गीता देवी अपने पति से कह रही थी, मैं राधा को बुरा नहीं समझती, बस डरती हूँ कि कहीं वो मेरे जैसे हालातों से न गुजरे, इसलिए उसे सिखा रही हूँ। यह सुनकर राधा का दिल पिघल गए। अगले दिन राधा ने सास के पास जाकर कहा, माँ, मुझे आपकी चिंता समझ आई। आप जैसा कहेंगी मैं वैसा ही करूंगी। गीता देवी ने भी बहू को गले लगा लिया और कहा, तू मेरी बेटी जैसी है, मैंने तुझे हमेशा सही राय दिखाने की कोशिश की है। इस तरह सास बहू के रिश्ते में जो खटास थी वह धीरे धीरे मिठास में बदल गई। दोनों ने एक दूसरे को समझा और उनके बीच का रिश्ता और भी मजबूत हो गए।